आपके अच्छे marks नहीं आ रहे हैं, English में आप कहीं न कहीं lag कर रहे हो और reasoning में भी आपकी जो marks हैं वो अच्छे नहीं आ रहे हैं, तो आपको इसमें कैसे improvement करनी हैं, आज क्या हम भी इस फीडियो में वो जानेंगे, नमस्कार दोस्तों, खुश्बू क्लाशिजर में एक बार आपका स्वागत है, I am Maroon working as an officer in public sector bank from last three years, तो दोस्तों, बहुत से बच्चे मुझसे स्वाल पूछते हैं कि quantitative aptitude में हमारे marks अच्छे नहीं आ रहे हैं, हम उसमें improvement कैसे कर सकते हैं, usually सभी का जवाब यह होता है कि marks आप देखके improvement कर सकते हैं, लेकिन marks को किस तरीके से evaluate करना है आजम इस वीडियो में जानेंगे, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, अपना syllabus देखिए, जो भी maths का syllabus है, बिल्कुल basic से, हर इक chapter को आपको बिल्कुल base से start करना है, धीरे धीरे जब आपका base clear हो जाएगा, फिर आपको high level questions की तरफ जाना है, इसके लिए आप कोई भी एक book उठा लीजिए, ज्यादा multiple sources आपको लेने की जूरत नहीं है, एक book उठा लीजिए, जो level अच्छा हो, for example मैंने अपने time कीरन से काफी practice की थी, या तो फिर और बहुत सारी books हैं जो आपके पास available है, अल्रेडी कोई भी नई book लेने की जूरत नहीं है, आप उसमें से base से लेक box available होते हैं, जो sectional भी होते हैं, complete भी होते हैं, आपने हर रोज एक sectional mock जूरूर लगाना है quantitative aptitude का, sectional mock लगाने के बाद आपको, आपके main motive होना चाहिए, कि mock चाहे एक दिन का एक लगा लो, या दो दिन में एक लगा लो, लेकिन आपको उस mock को evaluate जूरूर करना है, कि मैं कौन से section में, और किस part में lack हो रहा हूँ, suppose कीजी quantitative aptitude में, आप time and work का आप से question solve नहीं हुआ, फिर आपको back आना है, अपने पिछले step पे, पिछले step में हमने क्या किये था, basic से लेके high level के तरफ question दुबारा से revise किये थे, आपको उस chapter से, particular chapter से जिसमें आप lack हुए, दुबारा practice करनी बेसिक से लेके high level तक, जब आपकी practice हो जाएगी, जो पार्ट में आप lack हुए, फिर से आपको next step की तरफ बढ़ना है, एक नया मौक लगाना है, लेकिन आपको दूसरा मौक तब तक नहीं लगाना है, जब तक आप पहले को अच्छे दे evaluate करके, उसकी practice ना कर पाए हुए, जिस पार्ट में आप lack हुए थे, तो ऐसे करके आपने step by step बढ़ना है, इस तरीके से क्या होगा, आज आप एक chapter में lack हुए, कल को दूसरे में होगे, तो धीरे धीरे आपकी practice भी साथ में होती रहेगी, साथ में आपको confidence भी आता रहेगा, धीरे धीरे आप ये absorb करोगे कि अ एक्जाम में आपको question selection करनी आजाएगी, कैसे paper attempt करना है, क्योंकि आपने बहुत सारे marks दे दिये हैं, और साथ में ये भी पता चल जाएगा, कि अगर question मुश्कील है, उसको छोड़ के आगे कैसे बढ़ना है, तो ये main strategy है, ये main practice करने का तरीका है, practice बहुत से low करते हैं, ले English में बहुत से बच्चे lack होते हैं, वो rules पढ़ते जाते हैं, लेकिन rules कैसे apply होने हैं, वो उनको समझ में नहीं आता है exam में, क्योंकि rules पढ़ना और उसको question में कैसे implement करना है, कैसे उसमें से error निकालना है, कैसे vocabulary के words हैं, वो कैसे पढ़ने हैं, ताकि exam में solve हो पाए, तो वो बहुत से बच्चों को नहीं paper में पता लगता है, जिस वज़ए से बहुत से बच्चे तो English section की sectional cut-off भी clear करना ही बाते हैं, तो इसके लिए हमने भी अपने चैनल पर एक initiative लिया था कि हमने बिल्कूल जो नए है English के लिए जिनका basic clear नहीं है, उनका basic clear करना की कोशिश में हम comprehension तो एक integral बात है, वो हर एक means में प्री में आता ही आता है, आपको paragraph पढ़ना सीखना है, कि आपकी paragraph पढ़ने की क्या अप्रोच होनी चाहिए, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, कोई भी newspaper फोलो कर सकते हो, जैसे बहुत से बच्चे दा हिंदू को शुरू से फोलो करना ले, यह tough newspaper है, इसके जगह आप economic time से शुरू कर लीजिए, इससे क्या होगा, आपको paragraph पढ़ना आ जाएगा, कि किस टाइप से आप paragraph पढ़ सकते हो, उसमें नए words भी मिलेंगे आपको, जिससे आपकी vocabulary इंप्रूव होगी, इससे आपका reading skills भी जो है वो इंप्रूव होंगे, और आप यह भी अफ़र करोगी, कि जो पहरा आप दो मिनिट में पढ़ रहे थे, वो एक मिने बाद आप देड़ मिनिट में पढ़ने लगे, जिसके आपकी क्या होगी, reading speed है, वो भी तेज हो जाएगी, जो rules आपने पढ़ने हैं, rules के लिए जो सभी कहते हैं, mock आपको maximum attempt करना ह mock के लिए कैसे attempt करना है, उसमें कैसे improvement करनी है, ये बात मैंने आपको already बता दी है, जैसे quant में किया था, इसी तरीके से इसमें mock देने है, mock देने के बाद आपको पता लगेगा, आप कहां लेकर रहे हैं, उस पार्ट पर maximum आपको work करना है, साथ में ये भी important part हो जाता है, mains में हम logical reasoning की बात करते हैं दोस्तों, जो logical reasoning है, इसमें बहुत से बच्चे बड़ी स्कोर ले आते हैं, ज्यादा दिक्कत नहीं आती है, लेकिन कोई बच्चे होते हैं, जो इसमें lack करते हैं, उनका aptitude अच्छा होता है, लेकिन reasoning में lack कर जाते हैं, तो इसके लिए basic तो सब को आते ह आपको prepare करने हैं, साथ में आपको puzzles पे work करना है, puzzle आपको high level की करनी है, usually जैसे 3 से 4 variable की puzzle mains में आपको देखने को मिलती है, तो आप कोशिश कीजिए उसी level के आपको puzzle जो है mocks में लगाने हैं, अगर आपको mocks में वो ऐसे puzzle नहीं मिल रही है, आपने mocks particular नहीं लगाना, तो ब आप में या और बहुत तरीके की puzzle होती है, mainly आपको उस पे work करना है, अगर आपको approach सही मिल ली, puzzle बनाने की, तो आप किसी भी पार्ट में जो है, reasoning के आप मार नहीं कहा सकते हैं, आपके बहुत अच्छे score आएंगे, अगर आपको ऐसे ही guidance चाहिए, और आपको लगता है जिस subscribe कर दीजिए, और नीचे bell icon को दबा दीजिए, thank you.